नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और जो विद्यार्थी P S Parihar online platform पर पढ़ाई करना चाहते हो तो वो लोग P S Parihar online app को जरूर डाउनलोड कर लें, प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। सबसे पहले सूचना है रोजगार के मुद्दे पर आज बड़ा प्रदर्शन। उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश के जो बहुत सारे रिक्त पद हैं उनको भरने के लिए यूपी ट्रिपल एस सी के खिलाफ, यूपी टीईटी के नोटिफिकेशन के लिए, नई शिक्षक भर्ती के लिए और tgt pgt के संशोधित विज्ञापन के लिए आज सबसे बड़ा प्रदर्शन बालसन चौराहे प्रयागराज पर होने जा रहा है। बहुत सारे विद्यार्थी आ चुके हैं और बहुत सारे जो विद्यार्थी प्रयागराज के हैं वो भी आज लगभग 11 बजे बालसन चौराहे पर पहुंच जाएं। युवा मंच की तरफ से ये विज्ञप्ति जारी की गई है कि 12 जनवरी युवा दंगल प्राथमिक उच्च प्राथमिक टीईटी परीक्षा जल्द करा करके संतानवे हजार खाली पदों का विज्ञापन जारी कराने, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा सोशल के साक्षात्कार व जीव विज्ञान की परीक्षा तिथि तथा तदर्थ शिक्षकों के पदों को जोड़ करके तत्काल विज्ञापन जारी कराने, उच्चतर शिक्षा आयोग के उनतालीस सौ पदों का विज्ञापन यथाशीघ्र घोषित कराने और लोक सेवा आयोग द्वारा एलटी के खाली पदों का विज्ञापन जारी कराने, अधीनस्थ triple SC, police, bank, railway सहित सभी विभागों के खाली पदों को भरने के लिए विज्ञापन जारी कराने के लिए 11 बजे बालसन चौराहे सभी विद्यार्थियों को पहुंचना है। इसी तरीके से विद्यार्थी आज एक बहुत बड़ा ट्विटर अभियान भी करेंगे और नई शिक्षक भर्ती के लिए और टीईटी के विज्ञापन के लिए। असल में विद्यार्थी सशंकित हैं कि चूंकि अब 15 फरवरी से जानकारी मिल रही है कि पंचायत चुनाव की जो अधिसूचना है वो जारी हो जाएगी, उसके छः महीने बाद जो विधानसभा के जो चुनाव है उसकी तैयारियां शुरू हो जाएंगी और उत्तर प्रदेश में कोई भी भर्ती नहीं हो पाएगी। यूपी टीईटी की उसका जो नोटिफिकेशन है वो अभी तक आया नहीं है, सरकार ने उसकी अभी तक अनुमति नहीं दी है। तो यूपी टीईटी के बारे में भी ये जानकारी निकल करके आ रही है कि अगर 20 तारीख तक जो सरकार ने अनुमति नहीं दिया तब ये यूपी टीईटी की जो परीक्षा है वो चुनाव बाद ही हो पाएगी। इसलिए विद्यार्थी ये अभियान रखे हुए हैं और इसको आप लोग भी देख लें। अगर आप लोग चाहते हैं कि यूपी टीईटी के जो नोटिफिकेशन है वो जल्द से जल्द जारी हो, चूँकि यूपी टीईटी के बाद में ही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती हो सकती है, तो उसके लिए आप लोग भी आज ये ट्वीट कर सकते हैं। लिखा 12 जनवरी युवा दिवस पर 10 से 1 युवा मांगे शिक्षक भर्ती योगी जी और युवा दिवस पर युवाओं के लिए नई शिक्षक भर्ती के लिए एक बार फिर ट्विटर अभियान रखा गया है 12 जनवरी को सुबह 10 बजे से लेकर के 1 बजे तक। तो सुबह 10 बजे सब लोगों को इकट्ठा तैयार हो रहना है और अपने मोबाइल पर रिमाइंडर लगा लीजिए।
दस से एक बजे तक सभी लोगों को ट्विटर के इस अभियान में शामिल होना है। आपको केवल इस हैशटैग का प्रयोग करना है। आप लोग देख सकते हैं हैश युवा मांगे अंडर स्कोर शिक्षक अंडर स्कोर भर्ती अंडर स्कोर योगी जी। तो इसको आप लोग टाइप कर सकते हैं, इसको आप लोग कहीं से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं और मैं इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो 10 बजे से आप लोग ट्वीट कर सकते हैं नई शिक्षक भर्ती के लिए। और ये देखिए इन्होंने लिखा है राकेश पांडे जो अगुवाई कर रहे हैं इसकी, लिखा है युवा दिवस पर युवाओं के लिए नई शिक्षक भर्ती के लिए एक बार फिर ट्विटर अभियान रखा गया। 12 जनवरी को सुबह 10 बजे से 1 बजे तक सभी लोगों को ट्विटर के इस अभियान में शामिल होना है। तो आप लोग याद रखिए कि आज ट्वीट भी करना है। और उसके बाद में आज जो प्रदर्शन होगा बालसन चौराहे पर उसकी मैं पूरी कवरेज दूंगा और आपको इस चैनल के माध्यम से पूरी जानकारी मिलती रहेगी। तो आप लोग जहां पर भी हैं, अगर प्रयागराज नहीं आ पाए हैं तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेज सकते हैं और जिससे ये जो बात है वो सरकार तक पहुँच सके। अगली सूचना है, लिखा है UPPSC यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जारी किया प्रवक्ता हिंदी एवं भौतिक विज्ञान का रिजल्ट। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ शिक्षा सेवा पुरुष संवर्ग के तहत राजकीय इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता हिंदी एवं भौतिक विज्ञान के 12 पदों पर चयन हुआ है और इनमें प्रवक्ता हिंदी के 5 और प्रवक्ता भौतिक विज्ञान के 7 पद शामिल हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सोमवार को प्रवक्ता के पदों पर सीधी भर्ती का अंतिम चयन परिणाम जारी कर दिया है। इस तरीके से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जितनी भी पुरानी भर्तियां हैं वो लगभग अब समाप्त हो चुकी हैं। वहीं आज के समाचार पत्रों में कुछ सूचनाएं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की भी हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की जो कट ऑफ लिस्ट जारी हुई थी उस साठ पैंसठ कट ऑफ को जो एसटी के विद्यार्थी हैं वो पास नहीं कर पाए थे और फलस्वरूप लगभग 1133 जो पद हैं वो रिक्त रह गए थे। अब जो एससी के विद्यार्थी हैं वो मांग कर रहे हैं कि एसटी के जो रिक्त पद हैं उसमें पहले एससी के पदों को भरा जाए, एससी के जो विद्यार्थियों को भरा जाए। यहाँ पर लिखा है कि उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के अनुसूचित जाति वर्ग के अभ्यर्थियों ने अनुसूचित जनजाति के 1133 पदों को एससी में बदले जाने की मांग की है। इन अभ्यर्थियों ने सोमवार को सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय पर एक ज्ञापन उप सचिव बेसिक शिक्षा परिषद अनिल कुमार को सौंपा। इसके बाद में अगली सूचना है उत्तर प्रदेश में बीटेक लेने के जो नियम हैं उसमें बदलाव की। पहले उत्तर प्रदेश के जो संस्थान है उनमें जो एडमिशन होता था बीटेक में वो यूपीटीयू के माध्यम से होता था। यूपीटीयू का जो नाम है बाद में बदल दिया गया, एकेटीयू कर दिया गया, doctor APJ Abdul Kalam technical university. और यूपी के जो संस्थान है उनमें जो एडमिशन होता था वो एकेटीयू एक एंट्रेंस कराती थी राज्य स्तर पर और उस पर मेरिट के आधार पर एडमिशन होते थे। अब ये नियम बदल दिया गया है, अब एकेटीयू कोई एंट्रेंस नहीं करवाएगा। अब जो जेईई मेंस का एग्जाम होता है जिसके द्वारा आईआईटी एनआईटीज़ में एडमिशन होता है, उसी स्कोर कार्ड के आधार पर जो यूपीटीयू यानी कि एकेटीयू के जो विद्यालय हैं उन संस्थानों में भी प्रवेश होगा। लिखा है अब जेईई मेंस के जरिए होगा प्रदेश के इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश। एकेटीयू तकनीकी शिक्षण संस्थानों में दाखिले के लिए अलग से नहीं कराएगी परीक्षा।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम 2021-22 शैक्षिक सत्र में प्रदेश के इंजीनियरिंग कॉलेजों में दाखिले के लिए अलग से प्रवेश परीक्षा नहीं कराएगा। अब प्रदेश के राजकीय, अशासकीय एवं निजी इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश राष्ट्रीय स्तर पर इंजीनियरिंग कॉलेजों में दाखिले के लिए एनटीए की ओर से आयोजित की जाने वाली संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस के जरिए होगा। शासन के निर्देश पर जिला विद्यालय निरीक्षक आर एन विश्वकर्मा की ओर से जनपद के सभी प्रधानाचार्यों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि वह बारहवीं विज्ञान वर्ग के छात्रों को इस बारे में जानकारी दे दें। इसलिए ये कहा गया है कि जो जेईई मेंस है उसके लिए आवेदन चल रहे हैं। लिखा है कि 16 जनवरी तक है, इसलिए 16 जनवरी तक विद्यार्थी जेईई मेंस 2021 के लिए आवेदन कर सकते हैं। जेईई मेंस की जो परीक्षा है वो एनटीए करवा रही है। और इसके बाद में अगली सूचना है एसएससी जेई परीक्षा 2018। लिखा है कि एसएससी जेई परीक्षा 2018 में 1840 को मिली नौकरी। एसएससी ने जेईई परीक्षा 2018 का परिणाम जारी कर दिया है। अंतिम परिणाम जारी होने के साथ दो वर्ष से इंतजार कर रहे 1840 अभ्यर्थियों को नौकरी मिल गई। आज के समाचार पत्रों में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती कुछ और भी सूचना है कि ये विद्यार्थी जिन्हें आप लोग देख रहे हैं भी प्रदर्शन कर रहे हैं कई दिनों से। त्रुटि संशोधन को लेकर के आज भी विद्यार्थी बैठे हुए हैं। इनका कहना है कि जो मामूली त्रुटि हुई थी आवेदन में, उस वजह से इन विद्यार्थियों को बाहर कर दिया गया है, पद रिक्त हैं, अतः इन अभ्यर्थियों को छूट दिया जाए संशोधन की और इन अभ्यर्थियों को भी काउंसलिंग के लिए जो अगली काउंसलिंग है उसमें मौका दिया जाए। लिखा है, परिषदीय विद्यालय विद्यालयों में हुई उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से वंचित रहने वाले अभ्यर्थियों ने सोमवार को निशातगंज स्थित एससीईआरटी का घेराव किया। अभ्यर्थी निदेश निदेशालय के बाहर प्रदर्शन करने लगे। पुलिस ने उनको उठाने का प्रयास किया लेकिन वे नहीं माने। देर रात सभी अभ्यर्थी वापस रवाना हो गए। इस दौरान कई अधिकारी निदेशालय में ही बैठे रहे। अभ्यर्थी त्रुटियों में सुधार करने और नियुक्ति पत्र निर्गत करने की मांग को लेकर के एक महीने से ज्यादा समय से प्रदर्शन कर रहे हैं। अगली सूचना है कि नीट इस साल ऑनलाइन हो सकती है प्रवेश परीक्षा। समिति ने की सिफारिश, एनटीए जनवरी के अंत तक कर सकती है परीक्षा का ऐलान। इलाहाबाद हाई कोर्ट चार दिन के लिए बंद रहेगा मकर संक्रांति की छुट्टी में। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से मध्य प्रदेश इंजीनियरिंग सेवा की भर्ती आ गई है और नीचे लिखा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने राज्य इंजीनियरिंग सेवा परीक्षा 2021 के लिए अपनी ऑफिशियल वेबसाइट www.mppsc.nic.in पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आवेदन प्रक्रिया 15 जनवरी से शुरू होगी। इच्छुक उम्मीदवार 14 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा 30 मई 2021 को आयोजित होगी। अलग अलग ट्रेड के अलग अलग पद हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे कि असिस्टेंट इंजीनियरिंग सिविल के 30 पद हैं, योग्यता बीई सिविल मांगा है। असिस्टेंट इंजीनियरिंग के दो पद हैं इलेक्ट्रिकल के, इसमें बीई इलेक्ट्रिकल मांगा है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे पद हैं। समाचार पत्रों की माने तो यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में भी कुछ सूचनाएं हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि यूपी ट्रिपल एस सी के लिए जो पीईटी की परीक्षा होगी उसका जो नोटिफिकेशन है वो बहुत जल्द जारी होगा और सबसे पहले पीईटी होगी और उसके बाद में भर्तियों के संबंध में विज्ञापन निकाल करके आयोग आवेदन लेगा। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी का जो आयोजन है वो अप्रैल 2021 में कराने की तैयारी कर रहा है और जानकारी यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये मिल रही है कि पीईटी की जो परीक्षा है वो अप्रैल में हो जाएगी।
जो विद्यार्थी पीईटी को पास कर लेंगे पर उस पीईटी का जो परसेंटाइल होगा तो परसेंटाइल स्कोर के आधार पर ही मुख्य परीक्षा के आवेदनकर्ताओं की शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी। विभिन्न विभागों की विशिष्ट जरूरतों व सेवा नियमावलियों के प्रावधानों के अनुसार पीईटी स्कोर के आधार पर शॉर्ट लिस्टिंग किए गए अभ्यर्थियों के लिए मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा या शारीरिक परीक्षा कराई जाएगी। पीईटी का स्कोर एक साल के लिए मान हो, मान्य होगा और इस परीक्षा का आयोजन साल में एक बार ही होगा। यूपी ट्रिपल एस के जो चेयरमैन हैं प्रवीर कुमार, उनका भी यहाँ बयान छपा हुआ है। लिखा है कि प्रवीर कुमार अध्यक्ष अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का कहना है कि आयोग को भर्ती संबंधी अधिकतर विभागों के प्रस्ताव मिल गए हैं। शैक्षिक योग्यता के आधार पर इसे ग्रुप में बांटा जा रहा है, जिससे भर्ती में आसानी हो। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कराने के बाद में भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएंगी। नीचे लिखा हुआ है कि अकेले ग्रुप सी में ही अड़तीस हजार पद खाली हैं, तीस लाख अभ्यर्थियों के बैठने के आसार हैं। आयोग यह मान करके चल रहा है कि ग्रुप सी पदों की भर्ती परीक्षा में कम से कम तीस लाख अभ्यर्थी बैठेंगे, इसलिए ऐसी व्यवस्था की जाए जिससे पीईटी 2021 का स्कोर जल्द से जल्द तय हो जाए। इस परीक्षा को पास करने वालों को उनके प्राप्तांक फीसदी के आधार पर आगे मौका दिया जाएगा। अगली सूचना है एनआईओएस से, जिन्होंने किया है डीएलएड का कोर्स। लिखा बेसिक शिक्षा परिषद में एक और बाधा, डीएलएड कोर्स पर उठ रहे हैं सवाल। नीचे लिखा राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान एनआईओएस से डीएलएड करने वालों को बेसिक शिक्षकों की भर्ती में शामिल होने के लिए एक और बाधा पार करनी होगी। शिक्षा विभाग की बेसिक अध्यापक सेवा नियमावली के अनुसार बेसिक शिक्षक के लिए दो साल का डीएलएड, बीएड, टीईटी होना जरूरी है। मगर एनआईओएस का जो डीएलएड होता है वो केवल 18 महीने का होता है, यानी कि डेढ़ साल का होता है। लिहाजा एनआईओएस डीएलएड को शिक्षक भर्ती में मान्य करने के लिए विभागीय नियमावली में या तो संशोधन करना होगा, सरकार को विशेष परिस्थिति में अलग से आदेश जारी करना होगा। नीचे लिखा है कि दरअसल एनआईओएस डीएलएड शिक्षा विभाग के लिए गर्म दूध जैसा बन चुका है, ना उबलते बन रहा है और ना ही निगलते। बिहार हाईकोर्ट के आदेश के अनुसार राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद डीएलएड डिप्लोमा को देश भर में शिक्षक भर्ती के लिए स्वीकार कर चुकी है। दूसरी ओर शिक्षा विभाग की नियमावली में अलग ही प्रावधान है। तो जो उत्तर प्रदेश की शिक्षा नियमावली है उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि शिक्षक भर्ती के लिए दो साल का कोर्स होना चाहिए। तो अब देखना होगा कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में सरकारी इन विद्यार्थियों को कब मौका देती है, कब नियमावली में बदलाव करती है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें। एक बार फिर से आपको याद दिला दूं कि 11 बजे बालसन चौराहे आज जरूर पहुंचें और जिन्होंने P S Parihar online classes वाला ऐप ना डाउनलोड किया हो तो उस ऐप को जरूर डाउनलोड करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।